Hello friends, welcome to my channel. दोस्तों, काफ़ी सारे लोग जो नए आते हैं मार्केट में, उन लोगों को पता नहीं होता है कि मैं किस शेयर में अपना पैसा investment करूं। ठीक है, तो अगर आपके पास टेन थाउजेंड की एक छोटी सी भी अमाउंट है तो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि अपनी छोटी सी जो टेन थाउजेंड की अमाउंट है उसको सेफली कैसे इन्वेस्ट करें शेयर मार्केट में। अगर आपको शेयर मार्केट का ए बी सी डी भी नहीं पता है तो भी इस तरह से अगर आप investment करते हैं अपने दस हज़ार रुपये के अमाउंट को, तो आप देखेंगे कि एक दो महीने बाद कैसे आपके दस हज़ार रुपये बढ़ करके दस हज़ार पाँच सौ या फिर ग्यारह से बारह हज़ार रुपये हो जाएंगे। पाँच से छः महीने के अंदर में यह स्टॉक आपको दस से पाँच परसेंट का बीस परसेंट तक का रिटर्न दे सकते हैं आप कभी भी इन स्टॉक में investment करेंगे तो। लेकिन इन स्टॉक को आपको छांटना कैसे है उसका प्रोसेस मैं यहाँ पर आप लोगों को बताने वाला हूँ, तो वीडियो को ध्यान से देखिए। अगर आपको ए बी सी डी भी नहीं पता, स्टॉक मार्केट का बिल्कुल कुछ भी नहीं पता, तो इस तरह से अगर आप investment करते हैं अपने छोटे से अमाउंट का, चाहे वो दस हज़ार हो, चाहे बीस हज़ार हो, चाहे पचास हज़ार हो, चाहे एक लाख रुपये हो, आपका कोई भी अमाउंट हो, आप उसको इस तरह से अगर investment करते हैं तो मैं श्योर हूँ नाइन्टी एट परसेंट कि इस तरह से investment किया गया आपको नुकसान नहीं दे सकता। और मुझे मार्केट में लगभग चार से पाँच साल हुए, उसका एक्सपीरियंस मैं इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूँ कि मैंने बहुत सारे कितने सारे ट्राई किए आइडिया, लेकिन सब कुछ फेल हुआ और यही एकमात्र आइडिया था जो मुझे प्रॉफिटेबल बनाया। और इस तरह से मैंने investment सीखा धीरे धीरे और धीरे धीरे मैंने स्टॉक मार्केट से पैसा कमाना स्टार्ट किया और आज मैं फुल टाइम स्टॉक मार्केट में काम करता हूं। और अभी मैं इंट्राडे भी करता हूं, लेकिन अगर आप नए हैं बिल्कुल तो इंट्राडे थोड़ा सा अवॉइड करिए, आपके पास टाइम नहीं है तो आप इस तरह से अपने पैसे को investment करिए और आप देखेंगे कि चार से छः महीने के बाद आपका पैसा ज़रूर बढ़ चुका होगा कुछ ना कुछ। तो आपको करना क्या है, सबसे पहले गूगल पर जाइए। गूगल पर जाने के बाद आपको टाइप करना है कि top ten share in Nifty fifty. ठीक है, तो चलिए हम लोग यहाँ पर टाइप करते हैं top ten share in Nifty fifty. तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैंने top ten share in Nifty fifty Google type किया और ऊपर एक लिंक आया। आप ऊपर वाले लिंक पर क्लिक करके टॉप टेन शेयर जो निफ्टी फिफ्टी के हैं उनकी लिस्ट देख सकते हैं। यहाँ पर शो मोर आइटम, यहाँ पर हम लोग क्लिक करेंगे और देखेंगे कि निफ्टी फिफ्टी के जो टॉप टेन शेयर हैं वो कौन कौन से हैं। और दस हज़ार रुपये अगर आपके पास अमाउंट है तो इस दस हज़ार रुपये को किस स्टॉक में कितना पैसा लगाना है वो मैं इस वीडियो में ध्यान से बताऊंगा। अगर आपके पास बीस हज़ार है तो आप अपने शेयर को क्वांटिटी जो है वो उसको डबल कर दीजिए। अगर आपके पास तीस हज़ार है तो तो उस पैसे को आप ट्रिपल कर दीजिए। अगर आपके पास तीस हज़ार है तो जो मैं शेयर बताऊँगा एक, उसके बदले आपको तीन शेयर लेने हैं, और जिसमें मैं आप लोग को बताऊंगा कि दो शेयर लेने हैं उसके बदले आपको छः शेयर लेने हैं। मतलब मैं दस हज़ार की अमाउंट के हिसाब से बताऊंगा, आपके पास जितना अमाउंट होगा आप उतने शेयर वहां पर मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमें करना क्या है कि देखना है कि निफ्टी फिफ्टी के जो टॉप टेन शेयर हैं उनकी लिस्ट कौन कौन सी है। तो निफ्टी फिफ्टी में जो टॉप टेन शेयर हैं। पहले नंबर का शेयर है रिलायंस इंडस्ट्रीज, दूसरे नंबर का जो शेयर है H D F C bank, तीसरे नंबर का जो शेयर है वो है इन्फोसिस, चौथे नंबर का जो शेयर है हाउसिंग डेवलपमेंट फाइनेंस कॉरपोरेशन, मतलब कि H D F C short form में, और पांचवें नंबर का जो शेयर है वो है आई सी आई सी आई बैंक। हमें पांच ही शेयर लेने हैं। तो चलिए हम लोग चलते हैं अपने Zerodha के प्लेटफॉर्म पे, और वहां पर मैंने पांच शेयर ऑलरेडी लगा रखा है। यहाँ पर देखिए पहले नंबर का शेयर मैंने लगा रखा है रिलायंस इंडिया, दूसरे नंबर का एच डी एफ सी, उसके बाद H D F C bank, उसके बाद इन्फोसिस, उसके बाद आई सी आई सी आई सी आई बैंक। ठीक है, तो आपको करना क्या है कि सिर्फ और सिर्फ यही पांच स्टॉक में अपनी दस हज़ार की अमाउंट को लगाना है, लेकिन किस शेयर में कितना पैसा लगाना है उसके बारे में आप हम लोग जानने की कोशिश करते हैं। तो रिलायंस का शेयर अभी हमें देखने को मिल रहा है कि उसका प्राइस क्या चल रहा है। तो रिलायंस का शेयर का प्राइस अभी चल रहा है लगभग दो हज़ार दो सौ तेरह रुपये। ठीक है, तो मान लीजिए हम लोग इसके लेते हैं एक शेयर। ठीक है, एक शेयर अगर हम इसके लेते हैं तो बाईस सौ तेरह रुपये का अमाउंट हमारा इसमें फंस जाएगा। ठीक है, तो रिलायंस का शेयर हमें लेना है एक। ठीक है, उसके बाद दूसरा कंपनी है हमारा एच डी एफ सी। ठीक है, इसके हमें शेयर लेना है कितना, इसका रेट चल रहा है दो हज़ार पाँच सौ उनसठ रुपये, इसका भी हमें शेयर लेना है मात्र एक। तो अगर हम लोग इसको बाईस सौ और लगभग पच्चीस सौ उनसठ अगर राउंड फिगर हम लोग देखते हैं तो लगभग पाँच हज़ार रुपये हमारे दो शेयर में फंस चुके हैं। ठीक है, क्योंकि ढाई हज़ार के आसपास इसमें, ढाई हज़ार के आसपास इसमें, तो पाँच हज़ार राउंड फिगर अगर आप पकड़िए तो पाँच हज़ार रुपये हमारे इसमें ऐड हो चुके। एक शेयर हमने रिलायंस का ले लिया और एक शेयर हमने ले लिया एच डी एफ सी का। उसके बाद तीसरे नंबर का जो शेयर है H D F C bank, हमें इसके भी एक ही शेयर लेने हैं, राइट। एक शेयर हमें इसके लेने हैं तो पंद्रह सौ रुपये हमारा इसमें फंस गया। और इन्फोसिस का भी शेयर का प्राइस चल रहा है चौदह सौ छियालीस रुपये, हमें इसके भी एक ही शेयर लेने हैं। तो पंद्रह सौ ये और पंद्रह सौ ये, लगभग तीन हज़ार हमारे इसमें फंस गए और पाँच हज़ार हमारे इस इन दोनों का मिला के फंस गया। तो पाँच हज़ार और तीन हज़ार, आठ हज़ार रुपये हमारा इसमें फंस गया। उसके बाद आई सी आई बैंक का शेयर का प्राइस चल रहा है छः सौ पैंतीस रुपये। ठीक है, तो तीन शेयर हमें इसमें से लेना है, तो छः त्रिक अट्ठारह सौ रुपये के आसपास ये हो गया और लगभग आठ हज़ार रुपये के आसपास ये हो गया। तो देखा आप लोगों ने कि दस हज़ार रुपये की कम अमाउंट में भी आपने पांच, जो देश की सबसे बड़ी पांच कंपनियां हैं उसके पार्टनरशिप बन चुके हैं, उसके हिस्सेदार बन चुके हैं। और ये पोर्टफोलियो मैं गारंटी के साथ कहता हूं कि अगर आपने दो चार छः महीने भी अगर होल्ड कर लिया तो ये ज़रूर आपको अट्ठानवे परसेंट चांसेस ऐसे हैं कि ये आपको प्रॉफिट देकर जाएंगे। और यही एकमात्र तरीका है investment करने का। अगर आप लॉन्ग टर्म में या फिर अगर आपको मार्केट का कुछ भी नहीं आता है तो अगर इस तरह से आप investment करते हैं तो ज़रूर ये शेयर आपको प्रॉफिट देकर ही जाएंगे, क्योंकि इंडिया की सबसे बड़ी पांच कंपनियां यही हैं और आपने पांच कंपनियों में अपने पैसे को डाइवर्सिफाइड करके लगा दिया हुआ है, तो लॉस होने के चांसेस काफ़ी कम है। इसमें देखिए एक ओ एन जी सी की कंपनी है, फिर एक यहाँ पर जो लोन देती है होम लोन H D F C, वो भी कंपनी आ गई, बैंक भी आ गया, I T sector भी आ गया, फिर से आई सी आई बैंक आ गया। और अगर हमारी इकोनॉमी ग्रो करती है तो बैंक और I T sector के शेयर सबसे पहले हमें प्रॉफिट देकर जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए Reliance, H D F C, H D F C bank, Infosys और आई सी आई सी आई बैंक, पांच कंपनियों में हमने अपना पैसा लगाया। तो टेन थाउजेंड की अमाउंट जो है उसको हमने पांच जगह अपने पैसे को बांट दिया। तो जैसे ही अगर हमारी मार्केट थोड़ा सा भी ऊपर जाती है तो यही पांच शेयर सबसे पहले ऊपर जाने वाले हैं। और इससे बेस्ट तरीका मुझे नहीं लगता है कि स्टॉक मार्केट में investment करने का है कोई तरीका नए लोगों के लिए। ठीक है, तो इस तरह से अगर आपके पास दस हज़ार रुपये अमाउंट है तो इतने शेयर लीजिए जितने मैंने बताया। अगर आप बीस हज़ार अमाउंट है तो रिलायंस के दो ले लीजिए, इसके दो ले लीजिए, एच डी एफ सी के। अगर आपके पास तीस हज़ार की अमाउंट है तो इसी तरह से आप अपनी कैपिटल को या फिर अपने शेयर की क्वांटिटी को बढ़ाते रहिए। ठीक है, तो I hope दोस्तों कि ये तरीका आपको काफ़ी पसंद आया होगा। और मेरा ये तीन से चार सालों का, पाँच सालों का एक्सपीरियंस है मार्केट का, और उस हिसाब से मैंने आप लोगों को बताया कि इस तरह से अगर आप investment करते हैं स्टॉक मार्केट में तो आपको लॉस होने के चांसेस काफ़ी कम हो जाते हैं। और दोस्तों अगर आप हमारे सपोर्ट ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में demate account ओपनिंग का लिंक दिया गया है। अगर आप उस लिंक के द्वारा अपना demate account open करते हैं हमारे लिंक के द्वारा, तो मैं आपको अपने सपोर्ट ग्रुप में जोड़ता हूं, जहां पर मैं आपको और भी बेसिक चीज़ें सिखाता रहता हूं। आपकी जो कोई नीड होती है उसे मैं पूरा करता हूं, जो कोई जानकारी होती है उससे आप हमें व्हाट्सएप पे पूछ सकते हैं और और उसको मैं आप लोगों को हेल्प करते रहता हूं डेली बेसिस पे। ठीक है दोस्तों, तो I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं ऐसे नॉलेजफुल वीडियो हमेशा आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। ठीक है दोस्तों, तो चलिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।